सुनाओ आईआरएफसी अब देखिए एक सौ चवालीस रुपए तिहत्तर पैसे का प्राइस है एंड आज एक बड़ी खबर आई है पीएसयू के लिए, खासकर पीएसयू एनबीएफसी, सरकारी एनबीएफसी के लिए। ये आज तक का सबसे बढ़िया डिसीजन रहा है एंड आपके पास अब पैसिव इनकम बन गई है। यानी कि अगर आपके पास आईआरएफसी के शेयर्स है तो पैसिव इनकम भी आपके यहाँ बन चुका है। अब ये पैसिव इनकम क्या है भैया? Dividend income. यहाँ पर 30% का यहाँ पर जो है एक मिनिमम आपका प्रॉफिट शेयरिंग बताया गया है dipam की तरफ से। अब इसके मायने क्या है, कितने dividend आपको मिलने वाला है? तो भैया जो हुआ है ना वो आपका काया पलट कर देगा। कैसे ये आप समझिएगा कि कितना पॉजिटिव है। भले स्टॉक खड़ा रहे, साल में कोई रिटर्न ना दे, फिर भी आपका इनकम बननी है एंड ये इनकम आपका बढ़ती रहेगी। कैसे? 30% का तो प्रपोजल है, प्रपोजल नहीं ये लागू हो चुका है कि मिनिमम आपका 30% शेयर करना है, बट ये आपका किस तरीके से बढ़ने वाला है, कितना पैसा आप कमा लेंगे, चलो उसके ऊपर आएंगे। बट यहाँ पर आपके सामने 1 जनवरी, देखिए मार्केट का सिनेरियो बहुत खराब है। पहली बात तो मैं आपको बता दूं कि ये जो चीजें आई है, ये जो खबर आई है वो लॉन्ग टर्म पर्पस वालों के लिए है, शॉर्ट टर्म वालों के लिए नहीं है। शॉर्ट टर्म वालों के लिए कि आपने एक महीना रखा बेच दिया, अरे भैया आपका कोई लेना देना नहीं है। ये शॉर्ट टर्म वालों के लिए बिल्कुल नहीं है, ये लॉन्ग टर्म वालों के लिए जो शेयर रखे हुए हैं उनको dividend मिलता रहेगा। या तो dividend का जो डेट तय किया गया उसके एक दिन पहले आप लेकर चले जाओ, फिर भी आप घाटे में रहेंगे क्योंकि स्टॉक नीचे खुलता है, फिर उसके बाद रिकवरी आती है या नहीं आती है देखने वाली बात होती है। बट 1 जनवरी की जो प्राइस है वो 100 रुपए है एंड आज वहां से घूम गया है, लेकिन ये घूम नहीं गया है, ध्यान रखिएगा जियोपॉलिटिकल टेंशन अचानक से राइज हो गई है, तो इसका ध्यान रखिएगा कि इस खबर को लेकर कोई बहुत बड़ी खरीदारी मत कर लेना। अब सिर्फ dividend को लेकर नहीं बल्कि स्टॉक स्प्लिट और बाई बैक बोनस के ऊपर भी खबर आई, लेकिन आपका बाकी से कोई लेना देना नहीं है, बाकियों से कोई लेना देना नहीं। आप फेस वैल्यू आपकी 10 है एंड जो स्टॉक स्प्लिट होना है तो वो अपने फेस वैल्यू से 150 टाइम ऊपर होना चाहिए। तो यहां पर अगर डेढ़ हजार का भाव होता आईआरएफसी का तो स्टॉक स्प्लिट हो जाता। यहां पर आपके सामने जो भाव देखने को मिला है वो सिर्फ और सिर्फ है ऑलमोस्ट, अगर आप देखेंगे फेस वैल्यू से तो वो 15 टाइम ऊपर है। तो आप इस जगह पर आते नहीं है, बायबैक यहाँ पर शायद होगा नहीं, तो ये बात है, बट dividend हम समझते हैं। तो ये आपका साल का प्रॉफिट है 6412 करोड़। अब इसको यहाँ पर समझ लीजिएगा, क्योंकि आपका लॉन्ग टर्म का अगर प्लान है आईआरएफसी के अंदर तो आपको ये इनकम मिलती रहेगी, ये dividend आपको मिलता रहेगा, पैसिव इनकम बनी रहेगी। 6412 करोड़ का प्रॉफिट है, इसका 30% आप जो है वो देखेंगे आपका dividend आता हुआ, जो भी रकम बनती है, ठीक है ना, 1900 करोड़ के आसपास का अगर आपका इनकम बन रही है 30% के हिसाब से, तो ये 1900 करोड़ रुपए निवेशक के हैं, सिर्फ और सिर्फ निवेशक के, इनको dividend पर्पस बांटेंगे। अब जितने नंबर ऑफ शेयर्स हैं उसको यहाँ पर ना डिवाइड कर देना है 1900 में, तो आपको पर शेयर कितना dividend मिलेगा ये आपको पता चल जाएगा हर साल। ये एक ना कैलकुलेशन है, ठीक है, इसको साइड में करते हैं। बट अभी क्या हुआ है, अभी आप ऑलरेडी 31% दे रहा है आईआरएफसी, पहले से ही दे रहा है। ये आपका यहाँ पर एक बहुत ही अच्छा प्रपोजल रहा है। 30% मिनिमम है, चाहे IRFC 32% दे दे, 34% दे दे, वो आईआरएफसी के ऊपर है। वो 30% अब आपका मिनिमम देना ही देना है, ये आपका बन चुका है इनकम एक तरीके से। तो ये बात अच्छी बात लगी। कुल 1.97 रुपए पर शेयर आपका dividend बनता है ऑलमोस्ट, ये आपका dividend है, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा, कहीं कैलकुलेशन गड़बड़ हो रही हो तो प्लीज चेक कर लीजिएगा। ये आपका 1.90, 1.97 रुपए पर शेयर यहाँ पर आपका dividend बनता है एंड उसके फेस, आपकी जो फेस वैल्यू उसका 20%, फेस वैल्यू का 20% आपका जो है वो dividend आएगा साल पर। अब यही मान लीजिए आपकी इनकम कैसे बढ़ेगी अगले दो साल में, मान लीजिए आईआरएफसी का प्रॉफिट जो है वो 8,000 10,000 करोड़ के आसपास, मान लेते हैं 8,000 करोड़ के आसपास का है, तो ये 30% अगर आप निकालोगे तो 2400 करोड़ यहाँ पर बटेंगे। पहले आपका अभी, अभी जो प्रॉफिट है वो 1900 करोड़ का यहाँ पर जो ना प्रॉफिटेबिलिटी निकल रही है 30% के हिसाब से 1900 करोड़ रुपए इन्वेस्टर में बढ़ रहा था। अब 8000 करोड़ का दो साल बाद पहुँच गई तो ये 2400 करोड़ रुपए बटेगा, तो आपका वही ढाई रुपए के आसपास का कुछ पहुँच जाएगा। और ऐसे ही अगर ना आपका धीरे धीरे प्रॉफिट बढ़ता रहा साल पर, तो ये आपका 30% के हिसाब से आपका dividend का जो एक है, एक प्राइस है वो भी बढ़ता रहेगा। ये है, ये एक सबसे बढ़िया बात है। लेकिन हाँ, अगर प्रॉफिट गिरेगा तो आपका dividend का जो रुपए है ना वो भी गिरेगा, वैल्यू गिरेगी। लेकिन मैं बता दूँ, इस चीज के लिए बाय मत कर लीजिएगा। आप सोचे कि ये खबर ऐसी आ गई अब तो भैया बस तांडव ही मच गया, नहीं यार, ऐसा मत करिएगा प्लीज। ये आपका dividend पर्पस है, ठीक है ना, ऐसा नहीं है कि कोई बायबैक होने जा रहा है। तो ये आप ध्यान रखिएगा, dividend का है, खबर आई अच्छी बात है एंड ये सबके लिए अच्छा है। नहीं ये पहले से पता था कि ये dividend वाला ही स्टॉक है, चल तो वो ऐसे ही गया है सच पूछिए तो, तो वो बात है। बट यहाँ पर अभी अगर आप देखेंगे तो जो जियो पॉलिटिकल टेंशन स्टार्ट हुई है ना, पीएसयू धड़ाम हो गए, पता है, मोस्टली पीएसयू में प्रॉफिट बुकिंग हो गई। आज इसकी प्रॉफिट बुकिंग नहीं हुई इस स्टॉक के अंदर, ये बच बचा के निकल गया। बट देखते हैं, लेकिन अगर जियो पॉलिटिकल टेंशन बढ़ा तो ये मार्केट के लिए खतरनाक होगा। एंड आज की डेट में जो प्रॉफिट बुकिंग आई वो हमने 200 डेमा के नीचे ही क्लोजिंग दी है निफ्टी की। ये मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि अगर मार्केट में गिरावट रहेगी तो आप रिकवर नहीं कर पाएँगे, ये आप याद रखिएगा। एंड अभी स्टिल अभी काफी ऊपर है, आपका पी रेशियो या इंडस्ट्री पी हो वो काफी ऊपर है एंड स्टिल अभी भी कंसर्न बने हुए हैं, चलेगा या नहीं चलेगा ये तो बात की बात है कि चलने का कोई रीजन अभी है नहीं, तो ध्यान रखिएगा ये बात को। अब आईआरएफसी में ये चीज हुई है, पीएफसी में यही हुआ है, आरईसी में भी यही हुआ है एंड यहाँ पर dividend बढ़ गए। dividend का मतलब ये बारह रुपए दस रुपए के आसपास का dividend देते थे एंड वो बढ़कर पहुंच गए उन्नीस रुपए के आसपास। तो यहाँ पर भी बढ़ोतरी हुई है पर थोड़ी सी कुछ आसपास की रही है, ये ध्यान रखिएगा। अब आप सोच रहे हो कि कंसर्न किस बात का, देखे भाई, भाई यार कंसर्न ना मैं बहुत लंबे टाइम से आपके सामने रख रहा हूं कि बॉस इस जगह पर बाई करने का नहीं है, ये आपका मैनिपुलेटेड प्राइस, मैनिपुलेटेड का समझ रहे ना, ये तीन इवेंट जो हमारे सामने पड़े ना उसने पैसा लाया मार्केट के अंदर झोंक दिया, और जो पैसे से चीज ऊपर जाती है वो भैया फंडामेंटली नीचे ही आती है भाई। अगर उसके फाइनेंशियल चेंज नहीं हो रहे हैं, आप एक महीना ऊपर रख लोगे स्टॉक को, अगले क्वार्टरली रिजल्ट आते धड़ाम हो जाता है। देखा किस तरीके से मार्केट क्वार्टरली नंबर्स पे आया, एंड यही बात मैं आपसे बहुत लंबे टाइम से करता आया हूं। ये चीज तो मैं बच बचा कर एटलीस्ट यहाँ पर जो है बच बचा कर, अ, चलवाने की कोशिश कर रहा था आपको कि कैसे भी आप बच बचा कर चलें एंड जब ये तीन ट्रिगर खत्म हो तो आप निकल जाए। इवन इस जगह पर जब ये ब्रेक डाउन हुआ ना ये अपना ट्रेंड लाइन का, तभी एक सतर्कता यहाँ पर ना बरतनी चाहिए थी एंड प्रॉफिट बुक करना चाहिए था। खैर जो हो गया सो हो गया, बट एटलीस्ट अभी भी स्टिल ये अभी भी इंपॉर्टेंट जगह पर है 132। बस इसको याद रखना है कि भैया 132 टिक रहा है या नहीं टिक रहा है। जब तक टिका है तब तक कोई बात नहीं है, लेकिन अगर ये टूटता है ना तो फिर चार जून, सॉरी चार जून का लो तो कब के टूट गए। ये आपका जो अप्रैल मार्च के आसपास का जो लो था ऑलमोस्ट ये था 116 रुपए के आसपास का, एंड इधर ही गैप है, बस ये फिल होना है बॉस। ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूं क्योंकि बहुत सारे लोग नई बाई करने के लिए बैठे होंगे। अब इसका मतलब क्या है कि इतना नीचे आ गए, क्या मतलब है आ, कि यहां से एकदम बढ़ जाओगे? भैया बजट चाहिए होगी, क्वार्टरली नंबर्स, आपकी ग्रोथ कहां पर है, ये सब चाहिए होगा हायर साइड जाने के लिए। अब वो दिन गए, अडानी ग्रुप रिकवर होना होता तो कब का रिकवर हो गया होता, ठीक है ना। तो एक राइट प्राइस पर मिल जाए ना बाई कर लेना, एक राइट प्राइस पर मिल जाए ना तो एवरेज कर लीजिएगा, लेकिन अभी कुछ भी मत करना, ज्यादा बेहतर। अभी एक सौ इक्यावन रुपए, फिर उसके बाद एक सौ चौसठ रुपए, ये आपकी इंपॉर्टेंट जगह है, प्रेशर वाले पॉइंट्स है। एंड अगर ये ना, ये अभी मार्केट के अंदर प्रेशर बनेगा तो ये कब तक आप ऊपर ले जाएंगे? रीजंस क्या है ऊपर हायर साइड जाने के, हायर साइड स्टॉक ऊपर रहने के क्या रीजंस है? तो अपने पास रीजंस नहीं है तो लॉजिक से थोड़ा सा ना हिम्मत लेना सीखिए, काम लेना सीखिए, ज्यादा बेहतर है। उस वक्त लॉजिक फिट बैठ रहा था, मान गए होगे तो यहाँ पर बच गए, और अगर यहाँ पर ट्रैप हो गए हो तो फिर तो यहाँ पर वही है कि आए रेट आए रेट, तो वो बात यहाँ पर आ जाती है। फिफ्टी डेमा आपका एक सौ इक्यावन पर है, टू हंड्रेड एमा आपका one sixty four point seventy पर, सॉरी one sixty four point seventy और आपका हंड्रेड एमा थोड़ा सा उससे ऊपर। तो अभी आपके सामने जो चीजें दिख रही हैं वो रेजिस्टेंस वाली हैं, इसीलिए मैं आपसे ये कह रहा हूं कि थोड़ा सा ना ये मत सोचे कि नेगेटिव बोल रहा बंदा है, ये ना तब भी लोग कहा करते थे 200 210 पे था ना, जब मैं कहता था कि निकल जाओ भाई कैसे भी करके यहाँ पर थोड़ा सा प्रॉफिट कर, तब भी यही कहते थे, ठीक है, तब भी माइंड कुछ और ही चलो होगा। आज की डेट में लोग सुनने के लिए तैयार नहीं है, लेकिन मैं अभी भी कह रहा हूं कि बाई करना है ना थोड़ा सा रुक के करिएगा, सेल करना है या नहीं करना है भैया ये तो पता नहीं है, बट बाई करने के लिए रुकिएगा क्योंकि मार्केट का सिनेरियो खराब है, टू हंड्रेड डेमा के नीचे है एंड जो आज अपसाइड आई ना वो बस हो गया जितना होना था मार्केट के अंदर। तो देखते हैं नेक्स्ट वीक से क्या रहता है, कल के दिन तो छुट्टी है। सो उम्मीद है काफी कुछ आपको समझ में आया होगा। डरिए मत, IRFC ये सब स्टॉक रिकवर होंगे लेकिन वक्त लगेगा, लेकिन राइट प्राइस में बाई करने के लिए मिल जाए ना तो क्या दिक्कत है, क्या ये बात का दर्द है, तो ये बात है। सो उम्मीद है काफी कुछ आपको समझ में आया होगा। एक बार से पहले या बेचने से पहले अपने ब्रोकर एडवाइस से जरूर सलाह लीजिए, खुद की स्टडी करिए, उससे बेहतर कुछ भी नहीं, खुद की स्टडी मस्ट है। तो आप दीजिए मुझे देखिए, बहुत धन्यवाद दोस्तों।